नमस्कार दोस्तों, किडनी हमारे शरीर का नेचुरल फिल्टर है, लेकिन जब ये फिल्टर ख़राब होने लगता है तो हमारा शरीर धीरे धीरे कई वार्निंग साइन देने लगता है। अगर आप इन्हें इग्नोर करते हैं तो किडनी फेलियर तक बात पहुंच सकती है। आज मैं आपको बताऊंगा किडनी खराब होने के 20 ऐसे लक्षण बाय स्टेप, जैसे जैसे वो सिम्टम्स आते हैं। किडनी खराब होने से पहले के 20 लक्षण। दोस्तों, मैंने इनको चार स्टेजेस में डिवाइड किया है। स्टेज वन नॉर्मल या अर्ली लक्षण, स्टेज टू मॉडरेट मध्यम लक्षण, स्टेज थ्री एडवांस या उन्नत लक्षण, स्टेज फोर लास्ट या गंभीर गंभीर लक्षण। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टेज वन की अर्ली या शुरुआती लक्षण के बारे में। ये वो संकेत हैं जो सबसे पहले दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि पॉइंट वन बार बार पेशाब आना, पॉइंट टू पेशाब में झाग आना, पॉइंट थ्री पेशाब का रंग बदलना, पॉइंट फोर चेहरे और आंखों के नीचे हल्की सूजन, पॉइंट फाइव लगातार थकान रहना। सबसे पहले हम बात करते हैं पॉइंट वन की, बार बार पेशाब आना। तो जब किडनी वीक होने लगती है तो उनका फिल्टर कंट्रोल खोने लगता है। आपको नॉर्मल से ज़्यादा बार बार पेशाब आता है, खासकर रात में बार बार उठना पड़ता है। ये एक शुरुआती चेतावनी है कि किडनी अपना काम सही तरीके से नहीं कर रही है। पॉइंट टू में हम बात करेंगे पेशाब में झाग आना। अगर पेशाब में झाग या बुलबुले दिखते हैं तो ये प्रोटीन लीक होने का संकेत हो सकता है। नॉर्मल यूरिन क्लियर होता है, लेकिन जब किडनी फिल्टर वीक होती है तो प्रोटीन यूरिन के साथ निकल जाता है। पॉइंट थ्री, पेशाब का रंग बदलना या खून आना। नॉर्मल यूरिन हल्का पीला होता है, लेकिन अगर किडनी डैमेज हो रही है तो यूरिन का रंग भूरा, लाल या कोला कलर जैसा हो सकता है। कभी-कभी इसमें ब्लड भी आ सकता है, जो एक सीरियस किडनी वार्निंग साइन है। पॉइंट फोर में हम बात कर लेते हैं चेहरे और आंखों के नीचे हल्की सूजन। सुबह उठते ही अगर आपके चेहरे या आंखों के नीचे सूजन नजर आए तो ये फ्लूइड रिटेंशन का शुरुआती संकेत है। किडनी पानी और नमक का बैलेंस मेंटेन नहीं कर पा रही है, इसलिए बॉडी में पानी जमा होने लगता है। जब बॉडी में पानी जमा होने लगता है तो ये आपके चेहरे पे नजर आता है। पॉइंट फाइव की बात कर लेते हैं हम, लगातार लगातार थकान रहना। किडनी के खराब होने पर शरीर से टॉक्सिन बाहर नहीं निकल पाते, इस वजह से ब्लड में वेस्ट जमा होता है और आपको थकान, कमजोरी और एनर्जी कम महसूस होती है, चाहे आपने पूरा आराम ही क्यों न किया हो।
स्टेज टू में अब आपसे बात करते हैं मॉडरेट सिम्टम्स के बारे में या मध्यम सिम्टम्स के बारे में। अगर दिक्कत बढ़ती है तो ये लक्षण सामने आते हैं। पॉइंट वन में बात करेंगे पैरों और टखनों में सूजन, पॉइंट टू सांस फूलना, पॉइंट थ्री भूख कम लगना, पॉइंट फोर मुंह में मिचला जैसा स्वाद, पॉइंट फाइव उल्टी होना, पॉइंट सिक्स त्वचा पर सूखापन, पॉइंट सेवन कमर या पीठ दर्द। पॉइंट वन में हम बात करेंगे पैर और टखनों में सूजन के बारे में। किडनी जब फ्लूइड्स ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती तो पानी पैरों और टखनों में जमा होने लगता है। दिन भर चलने या खड़े रहने पर सूजन और बढ़ जाती है। अगर ये बार बार हो तो इग्नोर बिल्कुल ना करें। पॉइंट टू, सांस फूलना। kidney failure की वजह से बॉडी में एक्स्ट्रा फ्लूइड जमा होता है जो फेफड़ों तक फेफड़ों तक पहुंच जाता है। इस वजह से सांस में लेने में दिक्कत आती है। चढ़ाई चढ़ते ही सांस फूलना या रात को अचानक सांस रुकने जैसा लगना शुरू हो जाता है। पॉइंट थ्री, भूख कम लगना। kidney disease के मरीजों को अक्सर भूख कम लगती है। इसका कारण है टॉक्सिन का जमा होना जो डाइजेशन को डिस्टर्ब करता है। आपको खाने का टेस्ट कम हो जाता है और धीरे धीरे वजन भी गिरने लगता है। पॉइंट फोर, मुंह में मिचला जैसा स्वाद। जब ब्लड में टॉक्सिन बढ़ने लगते हैं तो मरीज को मुंह में आयरन जैसा मेटेलिक स्वाद आता है। साथ ही सांस या मुंह से बदबू भी आ सकती है। ये किडनी डिफंक्शन का एक क्लियर संकेत है। पॉइंट फाइव, उल्टी होना। किडनी जब टॉक्सिन फिल्टर नहीं कर पाती तो ये वेस्ट ब्लड में जमा होकर उल्टी का कारण बनता है। अक्सर मरीज को सुबह सुबह मिचली फील होती है और भूख भी कम लगती है। पॉइंट सिक्स, त्वचा पर सूखापन या खुजली होना। kidney disease में ब्लड में वेस्ट जमा हो जाता है, ये स्किन पर असर डालता है। खुजली, डाइनेस ड्राइनेस और कभी कभी रेसे भी बन जाता है। अगर मॉइस्चराइजर के बाद भी ये खुजली दूर ना हो तो डॉक्टर से चेकअप जरूर कराएं। पॉइंट सेवन, कमर या पीठ दर्द किडनी के आसपास। किडनी पीठ के दोनों ओर होती है। अगर वहां लगातार हल्का दर्द या डलनेस फील होती है तो इसका मतलब हो सकता है किडनी इन्फेक्शन, स्टोन या डैमेज। ये एक इंपॉर्टेंट मिड स्टेज सिम्टम्स है। अभी हम दोस्तों बात करते हैं स्टेज थ्री में एडवांस या उन्नत लक्षण के बारे में। ये लक्षण दिखते हैं जब किडनी फंक्शन और ज़्यादा गिर जाता है।
डिटेल में जानेंगे हम। पॉइंट वन, पेशाब रुक रुक कर आना। पॉइंट टू, वजन तेजी से बढ़ना या गिरना। पॉइंट थ्री, चेहरे पर पीलापन। पॉइंट फोर, हाथ पैर में झुनझुनी या सूजन। पॉइंट फाइव, उच्च रक्तचाप। अभी हम जानते हैं इनको डिटेल में दोस्तों। पॉइंट वन में हमने बताया था पेशाब रुक कर आना या बहुत कम हो जाना। जब किडनी का फिल्टर बहुत कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि किडनी खराब होने लग गई है आपकी, तो इससे फिल्टर कमज़ोर हो जाता है, तो यूरिन का फ्लो डिस्टर्ब हो जाता है। कभी यूरिन रुक रुक कर आता है, कभी बिल्कुल कम हो जाता है। ये किडनी के कमज़ोर होने का बड़ा संकेत है दोस्तों। पॉइंट टू की हम बात करेंगे, वजन तेज़ी से बढ़ना या गिरना। किडनी के खराब होने पर बॉडी फ्लूइड्स का बैलेंस बिगाड़ देती है या बिगड़ जाता है। कभी बॉडी में एक्स्ट्रा पानी जमा होने से वजन अचानक बढ़ जाता है और कभी भूख न लगने और मसल्स लॉस से वजन तेज़ी से गिरता है। पॉइंट थ्री में बात करेंगे चेहरे पर पीलापन या एनीमिया। किडनी हार्मोन्स बनाती है जो ब्लड में रेड सेल्स को मेंटेन करता है। अगर किडनी वीक वीक हो जाए तो आरबीसी कम हो जाते हैं, एनीमिया होता है और मरीज का चेहरा पीला, कमज़ोर और डल दिखता है। पॉइंट फोर में हाथ पैर में झुनझुनी या सूजन के बारे में बात करेंगे। किडनी डिजीज के कारण नर्व्स और मसल्स पर असर पड़ता है दोस्तों। आपको हाथ पैर में झुनझुनी, सूनापन या सूजन महसूस होती है। ये सर्कुलेशन और नर्व हेल्थ दोनों से जुड़ा एक एडवांस सिम्टम्स है। Point five, high blood pressure. Kidneys blood pressure को कंट्रोल करती है। जब किडनी डैमेज होती है तो बीपी बार बार हाई रहता है और दवाओं से भी प्रॉपर कंट्रोल नहीं होता। ये kidney failure का स्ट्रॉन्ग संकेत है दोस्तों। अभी हम बात करेंगे स्टेज फोर में गंभीर और अंतिम लक्षण के बारे में। लास्ट, ये सबसे खतरनाक स्टेज है दोस्तों। इसमें जरूरत पड़ सकती है आपको डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की। इसमें हम तीन पॉइंट्स के बारे में बार बात करेंगे। पॉइंट वन, दिमाग पे असर। पॉइंट टू, नींद ना आना। पॉइंट थ्री, जोड़ों और हड्डियों में दर्द। डिटेल में जानते हैं आपको। पॉइंट वन, दिमाग पे असर या भूलना या भ्रम पैदा होना। kidney failure के लास्ट स्टेज पर टॉक्सिन ब्लड में इतने बढ़ जाते हैं कि दिमाग पर असर डालते हैं। मरीज को बातें भूलना, कंफ्यूजन, ध्यान न लगना और कभी-कभी फिट्स भी हो सकते हैं। पॉइंट टू, नींद ना आना, अनिंद्रा। किडनी प्रॉब्लम से बॉडी में रेस्टलेसनेस और टॉक्सिन बढ़ जाते हैं। इस वजह से नींद टूटना, रात भर करवटें बदलना या बिल्कुल नींद ना आना कॉमन शिकायत है। ये भी किडनी के गंभीर डैमेज का निशानी है। थ्री, जोड़ों और हड्डियों में दर्द, चक्कर आना या अत्यधिक कमजोरी। किडनी जब कैल्शियम फास्फोरस बैलेंस कंट्रोल नहीं कर पाती, क्योंकि वो लास्ट स्टेज में पहुंच चुकी है दोस्तों, तो हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। इस वजह से जोड़ों में दर्द, हड्डियों में कमजोरी और बार-बार चक्कर आना शुरू हो जाता है। मरीज को एक्सट्रीम वीकनेस फील होती है। दोस्तों, आपने देखा किडनी के चार स्टेजेस के बारे में।
Stage one, stage two, stage three and stage four. Stage one and stage two में जिस, जिन पॉइंट्स के बारे में हमने बात की है आपको, आपसे, वो नॉर्मल स्टेजेस में हम काउंट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जनरली पेशेंट जो होते हैं वो हम लोग जनरली समाज में रहते हैं तो इतना ज़्यादा गौर नहीं कर पाते और इन लक्षणों को इग्नोर कर देते हैं, या ये समझ लीजिए कि किडनी की वजह से नहीं, ये लक्षण जो नज़र आए हैं स्टेज वन में, स्टेज टू में, ये किसी और बीमारी की वजह से भी नज़र आते हैं, इसलिए हमारा किडनी की तरफ ध्यान नहीं जाता है। लेकिन स्टेज थ्री और स्टेज फोर ये दोस्तों सीरियस स्टेजेस होती हैं दोनों। इसके अंदर आपको अगर ये लक्षण नज़र आए तो हंड्रेड परसेंट आप समझ जाइए कि आपका किडनी के ऊपर असर पड़ता जा रहा है और kidney failure की तरफ आपका बॉडी जा रही है, kidney failure की तरफ जा रही है। तो दोस्तों इन लक्षणों का जो ये स्टेजेस वन टू फोर मैंने बताई है, इसमें से तीन चार पाँच जो भी लक्षण आपको नज़र आते हैं उनमें से आप प्लीज़ कभी भी नज़र आते हैं तो इसको हल्के में ना लीजिए और डॉक्टर से ज़रूर मिलिए, टेस्ट कराइए, urine test, E G F R test, kidney test, ये ज़रूर कराइए दोस्तों, ताकि आपको पता चल सके किडनी के गंभीरता के बारे में और किडनी का, ताकि समय रहते आपको किडनी की बीमारी के बारे में पता चल जाए और आप उसको संभाल सकें। आजकल हमारे आसपास आपको ऐसे मरीज मिल जाएंगे जिनकी डायलिसिस चल रही है या फिर ऐसे जिनकी किडनी खराब हो रही है, जो सीकेडी के मरीज हैं, क्रॉनिक kidney disease के मरीज हैं। मैंने आपको वीडियो में बताया कि अगर किडनी खराब होने लगती है तो क्या-क्या लक्षण नजर आते हैं, लेकिन क्या आपको पता है किडनी किन-किन कारणों से खराब होती है? ये भी जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपनी किडनी को खराब होने से बचा सकें। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किडनी किन-किन कारणों से खराब होती है। आपको कारण भी पता होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, thank you.